क्या भाव चल रहा है मंडी में, कोई बताएगा? इमेजिन करिए, राजनीति का स्तर, पॉलिटिकल पार्टीज का स्तर इतना नीचे चले जाएगा, कभी सोचा भी नहीं था। जो छपरी लोग करते हैं, गवार लोग करते हैं, जिनमें अकल की कमी होती है, साइको होते हैं, एजुकेशन कम होती है, कुछ सीखा नहीं होता, कुछ सिखाया नहीं जाता उन लोगों को, वो लोग ऐसी बातें करते हैं। तो हुआ ये कि जो सुप्रिया जी हैं श्रीनाते, जो कि Congress की चेयरपर्सन है सोशल मीडिया डिपार्टमेंट की, वो ये टिप्पणी करती हैं कि मंडी में क्या भाव चल रहा है। ऑब्वियसली kangana ranaut को अभी रिसेंटली अनाउंस हुआ है, उनको टिकट मिली है हिमाचल प्रदेश से, मंडी से। और ये जो निचले दर्जे का रिमार्क सुप्रिया जी ने करा है वो दर्शाता है कि मानसिक स्थिति क्या है कुछ लोगों की। चुनावों में और राजनीति में इससे निचले स्तर की टिप्पणी मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी। आपने देखी हो तो बताना। kangana ranaut को सीधा प्रोस्टिट्यूट बोल देना एक तरह से इनडायरेक्टली, ये किसी ट्रोल से तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, पर किसी पार्टी के ऑफिशियल से नहीं। और वो भी आजकल के ज़माने में जब एक महिला दूसरी महिला को एज अ फेमिनिस्ट सपोर्ट करती हैं, तो वहाँ इस तरह से महिला को ही नेम कॉलिंग करना क्या सही है? एक बॉलीवुड की सुपरस्टार जिसका अभिनय की सब दाद देते हैं, ऑब्वियसली उनके कई और कंडक्ट को मैं एंडोर्स नहीं करता। इनफैक्ट उनको एक ट्वीट अभी मैंने उनको सरकास्टिकली रिप्लाई किया था कि आपने तो बोला था हिमाचल प्रदेश से लड़ेंगी नहीं चुनाव, आपको तो कॉम्प्लेक्स स्टेट चाहिए, और हिमाचल प्रदेश में तो आपने बोला था कि सिंपल है ना, कोई क्राइम है ना कुछ है, आप तो कॉम्प्लेक्स स्टेट लेना चाहेंगी, वहाँ से टिकट लेना चाहेंगी। तो मैंने उनको सरकास्टिकली पूछा था। और आप कंगना को कई और ग्राउंड्स पे क्रिटिसाइज कर सकते हो, चाहे वो उनका ऋतिक रोशन के खिलाफ स्टेटमेंट्स, मी टू मूवमेंट्स में बहुत लोगों को without evidence, without showing any kind of proof, boycott Bollywood के ट्रेंड में उनको आप क्रिटिसाइज करते हो, उनको अपनी नेशनलिस्टिक की छवि बार बार जाहिर करने में आप उनको क्रिटिसाइज कर सकते हो। आप उनको ये भी बोल सकते हो कि अरे बॉयकॉट बॉलीवुड, बाद में आप बिग बॉस में जाके खुद ही सलमान खान के सामने अपनी फिल्म तेजस को प्रमोट करने लगी, आप लॉकअप जैसे रियलिटी शो को एंकर कर रही हैं जहां हर तरह का कंटेस्टेंट आ रहा है जिनको शायद आप सही नहीं समझती थी पहले। तो अगर हिपोक्रेसी पे kangana ranaut को अगर कोई क्रिटिसाइज कर रहा है तो ठीक है, पर अगर आप इतनी घटिया स्तर के कमेंट करते हो, it's not about which political party you are from. अगर आप अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के फ़ैन हो या किसी इंडिविजुअल के फ़ैन हो, उससे मतलब नहीं है, पर इस तरह के टिप्पणियों को कोई भी, मुझे लगता है, पॉलिटिकल पार्टी या कोई किसी तरह के भी लीडर को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। और इमेजिन करिए जब लोगों ने उनको इस बारे में बोला तो उन्होंने एक्सक्यूज़ के दिया, इतना लेम एक्सक्यूज़, इतना लूज एक्सक्यूज़, ऐसी जस्टिफिकेशन जो बच्चा भी बता देगा ये मैडम को बैकलैश के बाद सूझा है कि ऐसा कुछ कहना। उन्होंने बोला कि मेरा अकाउंट हैक हो गया था, किसी मीम अकाउंट की वजह से ये डल गया। ये आपका अकाउंट हैक नहीं हुआ है, आपको ये मीम किसी अकाउंट ने डाला तो वो मीम आपको पसंद आया होगा, आपने डाल दिया, सोचा कि वाह क्या पन है, कंगना को सब इस नाम से पुकारेंगे, जो आपने यहाँ मंडी का राइमिंग सोचा होगा। पर जब आपको पता चला कि इस दुनिया में, इस देश में सोशल मीडिया पे ऐसे लोग हैं जो इस तरह के कुकर्मों पे आपको कॉल आउट कर सकते हैं, तो आपने बोला आपका अकाउंट हैक हो गया। आजकल के टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के ज़माने में सुप्रिया जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ऐसा कैसे हो जाता है कि इतनी बड़ी और क्रिटिकल पोजीशन पे तब भी इतनी प्राइवेसी कंट्रोल्स होते हुए भी आपका अकाउंट हैक कैसे हो जाता है? और हैक होके भी कंगना कहीं पोस्ट करने के लिए हैक हुआ था, हाँ, और कुछ हैक नहीं हुआ था। हमारे यहाँ तो हैक हो जाते हैं यूट्यूब चैनल, तो उन पे इलॉन मस्क की क्रिप्टो की लाइव स्ट्रीम चलती हैं। आपके यहाँ यही ये ये पोस्ट करने के लिए हैक हुआ था। और क्या एविडेंस है आपके पास, क्या आप दे सकती हैं? क्या आपने कोई साइबर क्राइम रिपोर्ट करी है? क्या आपसे कोई चैट हुई है उन हैकर्स की? क्या एविडेंस है? कब आपका अकाउंट हैक हुआ, कब रिकवर हुआ? क्या आप इस सब चीज़ों का एविडेंस देंगी सोशल मीडिया पे? तब तो समझ में आता, नहीं तो मुझे लगता है राहुल गांधी और इंडियन नेशनल Congress को उनको बर्खास्त इसी वक्त कर देना चाहिए और ऐसे लोगों की जगह कहीं भी नहीं होनी चाहिए, ना किसी पॉलिटिकल पार्टी में, ना किसी और जगह। इस तरह तो Congress इलेक्शन नहीं जीत पाएगी। वैसे ही विपक्षी दलों की अभी प्रॉब्लम चल रही है, बारह हज़ार करोड़ का चंदा तो bjp को चला गया है, अरविंद केजरीवाल अंदर हैं, Congress का खाता सील हो गया। अब ये ऐसे कमेंट्स ऐसे जीतोगे इलेक्शंस। आपकी क्या राय है गाइस? आपको क्या लगता है कि ये एक्चुअली में उनसे गलती से हो गया है, ये कोई अकाउंट हैक हो गया या उन्होंने खुद किया और अब पछतावा होत किया जब चिड़िया चुग गई खेत, क्योंकि अब तो सुप्रिया जी का सच सामने आ गया। ऐसे Daily trending topics पे आप मेरे रिएक्शंस यहाँ इस चैनल पे निरंतर पा सकते हैं अगर आपने Subscribe किया हो इस चैनल को। अगर नहीं किया तो तुरंत कर लें। आप क्या बोलते हैं इस तरह के व्यवहार के बारे में और सुप्रिया जी के साथ क्या होना चाहिए, Congress को क्या करना चाहिए? आप कुछ शब्द कहना चाहेंगे सुप्रिया जी को तो मेरे ट्वीट पे रीट्वीट कर सकते हैं या उस पर रिप्लाई कर सकते हैं। आपसे जानना चाहूंगा इस कम्युनिटी सेक्शन में भी आपकी क्या राय है, अपनी प्रतिक्रिया दिए बिना मत जाइएगा। और मैं चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से Congress से भी पूछना कि किस तरह की ट्रेनिंग चल रही है आपके पॉलिटिकल पार्टी में। दोस्तों ये वीडियो शेयर करना जरूर, क्योंकि समाज को awareness के लिए आपके इस वीडियो को एक शेयर की सख्त ज़रूरत है। मैं हूं आकाश, आप देख रहे थे peepoye और अब कुछ नहीं छुपेगा।